नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका न्यूज़ स्टेट देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ इशिका राणा। बुलेटिन की शुरुआत भोपाल से आ रही बड़ी जानकारी के साथ। MP Congress की प्रदेश कार्यकारिणी की दूसरी सूची जारी हो चुकी है। बड़ी जानकारी देर रात जारी हुई सूची में चौरासी सचिव, छत्तीस संयुक्त सचिव और MP Congress की प्रदेश कार्यकारिणी में अब कुल 335 पदाधिकारी। राजनीतिक मामलों की समिति में kamalnath दिग्विजय का नाम राज्यसभा सांसद अशोक सिंह बनाए गए हैं कोषाध्यक्ष, और अनुशासन समिति और परिसीमन समिति के नाम भी घोषित कर दिए गए हैं। तो बड़ी जानकारी सामने आ रही है, बड़ी खबर आप तक साझा कर दे। देखिए, उपचुनाव नजदीक है और ऐसे में उससे पहले मध्य प्रदेश कांग्रेस की प्रदेश कार्यकारिणी की दूसरी सूची जारी हो चुकी है। देर रात ये सूची जारी हुई है और इस सूची में चौरासी सचिव है, छत्तीस संयुक्त सचिव है। MP Congress की प्रदेश कार्यकारिणी में अब कुल तीन सौ पैंतीस पदाधिकारी है। राजनीतिक मामलों की समिति में kamalnath दिग्विजय का नाम राज्यसभा का नाम भी शामिल है। राज्यसभा सांसद अशोक सिंह कोषाध्यक्ष बनाए गए हैं। अनुशासन समिति और परिसीमन समिति के नाम भी घोषित कर दिए गए हैं। तो बड़ी जानकारी सामने आ रही है। देखिए, और ज्यादा जानकारी साझा करेंगे संदीप भमरकर हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। संदीप, क्या कुछ फिलहाल अपडेट सामने आ रहा है, क्योंकि कांग्रेस द्वारा अब प्रदेश कार्यकारिणी की जो दूसरी सूची है वो भी जारी कर दी गई है और बड़े चेहरों को इसमें जगह दी गई है।
देखिए, कांग्रेस ने <clears throat> jeetu patwari ने इस बार ये कोशिश की है कि जो नाराजगी निकलकर सामने आ रही थी उसको दूर किया जाए और जो सीनियर लीडर्स हैं जो अभी तक कार्यकारिणी में शामिल नहीं हो पाए थे उनको भी शामिल किया जाए। तो अलग-अलग तरह की समितियां बनाई गई है। एक जंबो कार्यकारिणी कही जा सकती है जिसमें साढ़े तीन सौ से ज़्यादा पदाधिकारी हैं। एक पॉलिटिकल अफेयर कमेटी बनाई गई है जिसमें सारे सीनियर लीडर्स को समाहित किया गया है। दिग्विजय सिंह, kamalnath जैसे लीडर्स, अजय सिंह जो बात कर रहे थे उनको भी ली, उनको लिया गया है। लक्ष्मण सिंह जो प्रदेश कार्यकारिणी पर सवाल उठा रहे थे और ये कह रहे थे कि केवल विधायक और पूर्व विधायकों को ले लिया जाए या केवल अपने इलाके को ही जिता लेंगे तो कांग्रेस का भला हो जाएगा, इस तरह का प्रयोग सफल नहीं हुए, तो लक्ष्मण सिंह को भी प्रदेश सचिव बना लिया गया है। तो अलग-अलग तरह की कमेटी में अलग-अलग तरह के लोग शामिल किए गए हैं। एक परिसीमन समिति भी यहाँ पर बनाई गई है। आने वाले दिनों में परिसीमन किया जाना है सरकार के द्वारा और उसको लेकर एक स्पेशल कमेटी है जो सीनियर लीडर्स की कमेटी है वो इसमें शामिल की गई है। विवेक तन्खा इसको लीड करेंगे, उनके साथ में कुछ और पदाधिकारी जोड़े गए हैं जो परिसीमन पर ध्यान रखेंगे और ये देखेंगे कि विधानसभा लोकसभा का परिसीमन जब किया जाना है तो उसमें कौन सा क्षेत्र किन किन इलाकों में रहा जाएगा, इस पर पूरी स्टडी की जाएगी। सचिव और संयुक्त सचिव, ये दो ऐसे पदों में कई एक कई सारे नाम जोड़े गए हैं जो प्रदेश के अलग-अलग जिलों के हैं। कोशिश तो इस बात की है कि अनुशासन बना रहे, सभी को शामिल कर लिया जाए, लेकिन ऐसा लगता नहीं है क्योंकि कार्यकारिणी देर रात घोषित की गई है और कार्यकारिणी घोषित करने के एक घंटे बाद ही जो प्रदेश सचिव बनाए गए थे मोनू सक्सेना, भोपाल के कांग्रेस के लीडर हैं, इन्होंने इस्तीफा दे दिया।
हम्म, बिल्कुल।
और ये कहा है कि मेरी जगह किसी योग्य नेता को स्थान दे दिया जाए। ये एक नाराजगी की
ठीक है, ठीक है संदीप, ठीक है, आपसे आगे भी जानकारी लेते रहेंगे, बने रहे हमारे साथ। इस बीच एक और बड़ी जानकारी भोपाल से बड़ी खबर, कांग्रेस की लिस्ट आने के बाद नाराजगी का दौर शुरू हो चुका है। कांग्रेस नेता मोनू सक्सेना ने इस्तीफा दे दिया है। प्रदेश सचिव के पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया। लिखा, मेरी जगह किसी योग्य नेता को बनाए सचिव, मैं निष्ठा नाम कार्यकर्ता बना रहूंगा। तो मोनू सक्सेना ने इस्तीफा देते हुए बड़ा बयान दिया है। ज्यादा जानकारी साझा करेंगे मोनू सक्सेना, यहाँ पर हमारे साथ संदीप जुड़े हुए हैं। संदीप, कांग्रेस की सूची आने के बाद कांग्रेस के अंदर कलह का जो दौर है वो शुरू हो चुका है, नाराजगी देखने को मिल रही है। कांग्रेस नेता मोनू सक्सेना ने इस्तीफा तक दे दिया है। संदीप।
निष्ठावान कार्यकर्ता को मौका दे दिया जाए, मैं कांग्रेस का सिपाही बना रहूंगा, मैं अब आज लंबे अरसे से काम कर रहा हूं, लेकिन इसको नाराजगी के तौर पर ही देखा जाना चाहिए क्योंकि ये, ये एक तरह की कलह है। कांग्रेस में शायद वो किसी और दूसरे पद की अपेक्षा कर रहे थे, jeetu patwari से शायद उनकी बात भी हुई होगी, लेकिन उनको वो पद नहीं मिला है, प्रदेश सचिव जैसा पद उनको दिया गया है, तो शायद इस बात से नाराज़ होकर उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देना बहुत खुशी की बात नहीं है, जाहिर बात है ये एक नाराज़गी है और नाराज़गी है तो अब कांग्रेस में कलह कहा जा सकता है। और ये कलह पहले पहली सूची में भी सामने आई थी, लेकिन जो jeetu patwari ने कोशिश की कि शायद दूसरी सूची में सब कुछ ठीक हो जाएगा, सारे लोगों को शामिल कर लिया जाएगा, लेकिन वैसा नहीं हुआ। ये तो मोनू सक्सेना का पहला इस्तीफा है जो उन्होंने देर रात ही दे दिया है। अभी लोग सुबह उठकर सूची को पढ़ेंगे और फिर ये देखेंगे कि वो इस बात से खुश है या नहीं है। तो ये नाराज़गी है या खुशी, ये अभी दिन जैसे जैसे चढ़ेगा तो और भी क्लियर होता जाएगा कि ये सूची, ये सूची कांग्रेस के नेताओं को, कार्यकर्ताओं को नाराज़ करने वाली है या खुश करने वाली है।
बिल्कुल संदीप, यहाँ पर कांग्रेस के अंदर कलह देखने को मिल रही है, लेकिन संदीप जो पुराने रूठे हुए लोग थे अब कहीं ना कहीं सूची के जरिए उनको मनाने का प्रयास किया गया। जिस तरह से हम देख रहे हैं कि kamalnath को बड़ा स्पेस दिया गया है, दिग्विजय को एक बड़ी जगह दी गई है, लेकिन जो छोटे अधिकारी हैं उनको कहीं ना कहीं छोटे जो नेता है, छोटे चेहरे हैं, वो कहीं ना कहीं अब नाराज कांग्रेस से नजर आ रहे हैं।
देखिए, इससे पहले जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे वो बहुत सीनियर लीडर होते थे। jeetu patwari के पहले kamalnath रहे, arun yadav रहे हैं, कांतिलाल भूरिया रहे हैं, सुभाष यादव रहे हैं, सुरेश पचौरी जैसे लीडर्स रहे हैं। तो ये एक ऐसी पंक्ति के जो राष्ट्रीय परिदृश्य में कहे जाते थे और कांग्रेस की पहली पंक्ति के नेता कहे जाते थे। दूसरी अब जो jeetu patwari के बनने के बाद में ये कहा जाने लगा है कि कांग्रेस में भी बीजेपी की तरह पीढ़ी बदल जैसा आया है और नौजवानों को, नई उम्र के लोगों को, दूसरी और तीसरी पंक्ति के नेताओं को मौका दिया जाएगा। तो उम्मीद जो है, जाहिर बात है, जिले स्तर पर, संभाग स्तर पर जो दूसरे कांग्रेस के लीडर हैं, जो दूसरी और तीसरी पंक्ति में अपने आप को पाते हैं, उनकी उम्मीद भी बनी होगी।
jeetu patwari ने कोशिश तो की है कि वो सीनियर लीडर्स को भी लें, जू, जूनियर्स को भी लें और जो नौजवानों को भी इसमें पर्याप्त स्थान दे दे, लेकिन कांग्रेस का परिवार आपस में बातचीत करने और खुलकर बोलने के लिए जाना जाता है और खुलकर बोलने में यही नाराज़गी, असंतोष और कलह का रूप ले लेती है। जिस तरह से jeetu patwari, अजय सिंह राहुल भैया और मोनू सक्सेना का जो की जो रिएक्शन सामने आए हैं, उससे समझ में आ रहा है कि कांग्रेस में अभी सब कुछ ठीक नहीं है, कलह बाकी है। दूसरी सूची में जो सब कुछ एडजस्ट करने की कोशिश की जा रही थी, खुश करने की कोशिश की जा रही थी, ये शायद दूसरी और तीसरी पंक्ति के लीडर्स को खुश करने के लिए काफ़ी नहीं है। अभी jeetu patwari को और मेहनत करने पड़ेगी और जाहिर बात है कांग्रेस की जब भी सूची आई है तब कलह तब हमेशा सामने आई है। इस सूची के बाद भी इस तरह की उम्मीद थी। ये कलह को jeetu patwari कैसे शांत कर पाते हैं, इससे पहले भी कलह शांत हुई है, लेकिन अब कैसे कर पाते हैं ये अभी आने वाले वक्त पर देखना होगा। लेकिन उम्मीद ये की जा रही थी कि दीपावली के पहले मौके पर
बिल्कुल संदीप, अब देखना ये होगा कि कांग्रेस कैसे अपने सारे कार्यकर्ताओं को एकजुट करके साथ करके आगे बढ़ती है। बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए संदीप। और चलिए देखिए अब बड़ी जानकारी।